छत्तीसगढ़ में बीजापुर जिले के एडसमेटा में साल 2013 को हुए कथित गोलीकांड के 10 साल पूरे हो गए हैं। दसवीं बरसी पर मृतकों को न्याय दिलाने ग्रामीणों ने गांव में विशाल सभा रखी। इस दौरान आबकारी मंत्री कवासी लखमा और बीजापुर विधानसभा से MLA विक्रम मंडावी पर ग्रामीणों का जमकर गुस्सा फूटा। कहा कि ये लोग सिर्फ वोट की राजनीति कर रहे हैं, हमारे ऊपर हमला करवाते हैं। दरअसल एडसमेटा गोलीकांड में करीब तीन बच्चों समेत कुल आठ लोग मारे गए थे। अब इस घटना को 10 साल पूरे हो गए हैं। उस समय विपक्ष में रही कांग्रेस ने भाजपा सरकार पर जमकर निशाना साधा था। इस मामले की जांच करने मंत्री कवासी लखमा के नेतृत्व में एक जांच दल बनाया गया था। इस दल ने ग्रामीणों को आश्वासन दिया था कि कांग्रेस की सरकार यदि बनी तो उन्हें न्याय जरूर मिलेगा। साल 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाई। कवासी लखमा मंत्री बने, विक्रम मंडावी विधायक की कुर्सी पर बैठे, जिसके बाद ग्रामीणों को उम्मीद थी कि अब एक बार फिर से एडसमेटा गोलीकांड की फाइल खुलेगी। 14 मार्च 2022 को विधानसभा में मामला उठा भी जस्टिस वी के अग्रवाल कमीशन की तरफ से मामले की जांच की जाने की बात कही गई। ग्रामीणों को कहना है कि सरकार बने चार साल का समय हो गया, पांचवा साल आ गया है, इसी साल चुनाव है।